You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy.
Hello, गर्मियों की छुट्टियाँ कैसी चल रही हैं? अगर फैमिली के साथ में ये छुट्टियाँ अगर बिताने को मिलती हैं ना, और उसके साथ दिन भर कुछ ना कुछ ऐसा अलग सा कुछ करते रहें, कुछ फ़न, कुछ मस्ती चालू रहे, तो बस मज़ा ही आ जाता है, है ना? और ये गर्मियों की दोपहर कितना कुछ, कितना टाइम होता है ना हमारे पास में, तो कुछ क्रिएटिव किया जाए, कुछ नया फ्लेवर ट्राई किया जाए। तो आज मैं ग्रीन एप्पल फ्लेवर का बर्फ़ का गोला बना रही हूँ और इसके लिए मेरे पास में ग्रीन एप्पल का स्क्वैश रखा हुआ था। आपको पा ग्रीन एप्पल का आ, कुछ भी क्रश मार्केट में मिल जाएगा, उसे आप अच्छे से फेंट करके थोड़ा सा लिक्विड कर लीजिए। और जैसे बताया था, मिक्सर के एक पॉट में आइस क्यूब्स डालिए और उसको इस तरह से बारीक कर लीजिए। बस इतना ध्यान रखिए कि ये सारा काम बहुत फास्ट करना है, क्योंकि बर्फ़ वेट नहीं करता, वो फटाफट पिघलने लगता है और गर्मियाँ भी बहुत है ना, तो इसीलिए देखिए ये इतनी अच्छी सी आइस क्रश हो जाती है। हाँ, थोड़ा सा संभाल के मिक्सर एकदम कंटिन्यूस नहीं चला देना, एकदम डालते बराबर थोड़ा चलाइए, रुकिए, चलाइए, इस तरह से करके आप इसे क्रश कर लीजिए। और ग्लास में फटाफट उसे एक सेट कर लिया और मैंने इसमें वुडन स्पून डाला है अंदर, क्योंकि ये बाद में तुरंत मेल्ट हो जाता है, तो बचा हुआ खाने के लिए स्पून काम आता है। और इस तरह से ऊपर उसके मैंने ग्रीन एप्पल का ये लिक्विड डाल दिया है। और इसके साथ में मैंने सोचा क्यों ना कुछ कलर क्रिएटिविटी की जाए, तो इसके साथ में मैंने एक और फ्लेवर लिया जो घर में सबके अवेलेबल रहता है, I guess आपके पास में भी होगा, रूह अफ़ज़ा। तो ये रूह अफ़ज़ा का जो है हमारा सिरप, ये लिया, एक दूसरे ग्लास में रूह अफ़ज़ा ले लिया। और अब इसको इसी में लगाना है तो कैसे लगाएंगे, बस अब इसको निकाल के यहाँ से और दूसरे रूह अफ़ज़ा वाले ग्लास में डाल देते हैं। तो कुछ कुछ करिए, कुछ कुछ ऐसा क्रिएटिव, कुछ अलग सा करिए, मज़ा आएगा बच्चों को भी। बच्चे नहीं हैं तो जो भी हैं साथ में अकेले भी एंजॉय कर सकते हैं, कोई टेंशन की बात नहीं। सो बनाइए एक और फ्लेवर नया सा। और बिल्कुल चैनल को Subscribe करिए, अभी तक बहुत लोगों ने किया है और बहुत अच्छा रिस्पांस आ रहा है आपका, तो उसके लिए thank you very much. और जल्दी ही मैं आऊँगी एक और नया कुछ क्रिएटिव आइडिया लेकर के। अब बताइए आप ये कैसा लग रहा है, बढ़िया है ना? तो आप भी बना लीजिए फटाफट और थोड़ा मिक्सर संभाल के यूज़ कीजिएगा। तो इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए thank you very much and welcome back.